आप सभी का स्वागत है। आप सभी को बता दूं कि हर एक साल approximately two lakh plus students add on होते हैं NEET Exam में प्रीवियस ईयर के कंपेयर में। यह कोई नई बात नहीं है, आप सभी को पता चल गया होगा। या मैं आप सभी को बता दूं, टाइम्स नाउ के अकॉर्डिंग इस ईयर NEET Exam के लिए 21 लाख यानी 21 लाख स्टूडेंट ने रजिस्टर्ड किया है। बहुत सारे स्टूडेंट सुनकर परेशान होंगे या आपने सुना होगा तो आप परेशान होंगे। मैं आप सभी को एक बात बता दूं, यह जस्ट अ नंबर, एक नंबर है। देखो 2022 में अप्रोक्सीमेटली 18 लाख के आसपास स्टूडेंट ने रजिस्टर्ड किया था। इसमें से आप सभी को बता दूं कि only 9 lakh something students qualify थे। अप्रोक्स आधे स्टूडेंट फेल हो गए थे, उनको 100 नंबर भी नहीं आया था। 9 पॉइंट समथिंग लाख स्टूडेंट क्वालिफाई थे और बाकी सब फेल थे। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं ये जो 21 लाख एक नंबर है, आपको इससे परेशान होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। मैं आप सभी को आज लिख कर देता हूं कि 21 लाख में समझो 20 लाख स्टूडेंट एग्जाम देंगे, उसमें से वनली अप्रोक्स 10.5 लाख स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे या 10 लाख, बाकी सारे के सारे फेल कर जाएंगे, 100 नंबर भी नहीं आएगा। देखो मैं इसलिए कह रहा हूं कि रजिस्टर्ड करते हैं बच्चे, जो पूरे साल नहीं पढ़ेंगे वो भी दिखाने के रजिस्टर्ड करेंगे। कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो क्वालिफाई होने के लिए करते हैं, प्राइवेट एडमिशन लेने के लिए करते हैं। आप मेहनती हो ना तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप मेहनत करो आपका सिलेक्शन होगा। चाहे 50 लाख भी स्टूडेंट हो जाए ना, आपको फर्क नहीं पड़ने वाला है। एक मेहनती स्टूडेंट को फर्क नहीं पड़ेगा, मत सोचो। 50 लाख भी हो जाएंगे ना तो अगर आप मेहनत करते हो तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बस मुझे आप सभी को यही बताना है, आपको इन चक्कर में नहीं पड़ना है कि 21 लाख, हाँ 21 लाख बहुत नंबर होता है, ठीक है, 2.5 लाख तो लगभग 2 से 2.5 लाख 3 लाख बच्चे बढ़ते ही बढ़ते हैं हर एक साल। पिछली बार भी approx 2 point something lakh student increase किया था 2021 के कंपेयर में। तो ठीक है, मैंने बताया था आप सभी को आज से एक महीना पहले कि इस, इस ईयर भी 20 लाख से ज्यादा स्टूडेंट रजिस्टर्ड करेंगे, 2024 में 23 लाख से ज्यादा स्टूडेंट रजिस्टर्ड करेंगे। और जैसे नंबर बढ़ेगा ना, जैसे 2 लाख डिफरेंस और 2.5 लाख होगा, डिफरेंस 3 लाख होगा, तो चलेगा ये, ये चलता रहेगा। लेकिन मेहनती स्टूडेंट्स इसमें से आधे से भी कम होते हैं। और मैं आप सभी को बता दूं, 2023 में, दो हज़ार, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस, इक्कीस बाईस में, अ, 600 टू 720 के बीच में अप्रोक्सीमेटली 20 से 21 हजार स्टूडेंट नहीं थे। आगे समझ में, आप मेहनत करो, आप ये सोचो कि मेरा 600 प्लस कैसे आना है, बस आप सभी को यही बताना है, परेशान बिल्कुल नहीं होना है, मेहनत करो, ठीक है। चलो, मेहनती स्टूडेंट्स के लिए हर एक जगह जगह होता है, ठीक है। मिलते अगले वीडियो में।